बिहारी नियूज में संदली सिना का जन 11 जनवर 1973 में बिहार के मुजफर पुर में हुआ था संदली सिना ने फिल्मी जगत की शरुवात तुम बिन फिल्म से की थी उनकी इस फिल्म ने फिल्मी परदे पर खूब धमाल मचाय था मगर इस फिल्म के बाद संदली सिना का फिल्मी करियर वहीं का वही थम गया जिसके बाद से संद्ली ने अपनी किस्मत बिजनस में आजमाने का फैसला किया और आज संद्ली एक बेहदी काबिल बिजनस महिला बनकर उभरी है संद्ली सिना ने 2005 में बिजनसमान किरन सलासकर से शादी की संद्ली सिना के तीन बचे हैं संद्ली सिना के व्यक्तिके जीवन के अगर हम बात करें तो संद्ली एक एर फोर्स बाक्राउंड से आती है उनके पिता एर फोर्स में बत और ओफिसर काम करते हैं मगर ड्यूटी के दौरान ही उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया था संद्ली ने अपने पढ़ाई दिल्ली से की थी वहीं किशोर नमित कपूर आक्टिंग इंस्टिटूट से उन्होंने आक्टिंग क्लासे लिए शुरुवाती दिनों में संद्ली डॉक्टर बना चाहती थी नेहा शर्मा का नेहा शर्मा मूल रूप से बिहार की निवासी है नेहा का जन बिहार के भागलपूर जिले में 21 नवंबर 1987 में हुआ था नेहा के पिता कॉंग्रेस पार्टी के नेता है मगर नेहा ने राजनीती का रुख छोड़कर आक्टिंग में अलग करियर बनाने का सपना देखा नेहा ने अपनी जीवन की प्रारंभी पढ़ाई भागलपूर के ही माउंट का मिल स्कूल से की थी जिसके बाद उन्होंने फैशन डिजाइनिंग की भी अपनी पढ़ाई की बत और आक्टर नेहा की कई फिल्मों ने बॉक्स आफिस पर अच्छा काम भी किया नेहा को उनके अभिने के कारण कई सारी फिल्मों में काम करने का मौका भी मिला नेहा ने अपने फिल्म करियर के शिरुवात दक्रूप फिल्म से की थी जिसके बाद नेहा ने तेरी मेरी कहानी में एक छोटे से रोल के अलावा क्या कूल है हम यंगिस्तान जैसी फिल्मों में भी काम किया आप में से बहुत कम लोगों को पता हुआ कि निहा ने अपनी करीर की शिरुवात तेलगू फिल्म से की थी, निहा के अभिने और खुबसूरती का कायल हर कोई है तीसरे पायदान पर है नीतू चंद्रा बिहार की प्रतिभाव में नीतू चंद्रा का नाम भी हमेशा लिया जाता है क्योंकि नीतू चंद्रा उन तमाम अभिनेत्रियों में से हैं जिन्होंने बिहार का नाम मुंबई जैसे चकाचान शहरों तक रोशन किया है नीतु चंद्रा का जन बिहार की राजधानी पटना में हुआ था नीतु ने अपनी पढ़ाई भी पटना से ही पूरी की थी लेकिन सबसे खास बात यह है कि नीतु चंद्रा के बारे में उन्होंने अपनी शिरुवाती दिनों में अपनी प्रतिभा को पहचान लिया था और इसका अन्दाज़ा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि नीतु ने अपने शुरुवाती कॉलेज की दिनों में modeling और acting के छोटे मोटे projects को करना शुरू कर दिया था जिसके बाद उन्होंने विग्यापन की दुनिया में कदम रखा जहां जानी मानी company उन्हें अपना star face बनाना चाहती थी उस वक्त नीतु चंद्रा ने कई विग्यापनों में भी काम किया इस सूची में अब हम बात करेंगे सुनाक्षी सिना की जिन्होंने दबंग फिल्म से अपने करियर की शुरूआत की थी और आज तक एक से एक हिट फिल्मों का हिसा रह चुकी है बता और अभिनेत्री सुनाक्षी सिना ने वहाब उकाम हासिल किया है जो की हर किसी अभिनेत्री के बस की बात नहीं होती लेकिन दिल्चस्प बात यह है कि सुनाक्षी सिना भी बिहार से तालुक रखती है सुनाक्षी का जन भले ही बिहार में ना हुआ हो मगर सुनाक्षी के पिता और माता दोनों का बिहार से गहरा रिष्टा है सुनाक्षी सिना के पिता स्ट्रत्यूगन सिना पटना में भाजपा की ओर से बत और सांसद रह चुके हैं सुनाक्षी के माता पिता दोनों इस वक्त राजनीती से बेहधी मजबूत और एहम जोड़ाव रखते हैं आज सुनाक्षी सिना ग्लामरेस अभिनेत्रियों में गिनी जाती हैं अपनी एक अलग पहचान बनाई है प्रियांका चोप्रा अभिने की क्वीन तो है ही मॉडलिंग में भी उन्होंने सब को पीछे छोड़ दिया है देकिन जितनी आसान प्रियांका की रहा दिखाई देती है उतनी नहीं थी आज जिस भी मुकाम पर प्रियांका चोप्रा है वह मुकाम उन्हें रातो रात बैठे बैठे नहीं मिल गया उन्होंने इसके लिए कड़ी महनत की साथी चात जीवन के हर मोर पर सिर्फ रिजेक्शन का ही सामना किया है चाहे वो उनके लुक्स के लिए हो या रंग के लिए हर बार प्रियांका ने मांसिक और शारिरिक चुनोतियों का डट कर सामना किया है शायद आज यही बज़े है कि प्रियांका का मुकाबला कोई भी नहीं कर सकती है तो आज के लिए बस इतना ही आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद